युद्ध, प्यार, परमानु विस्पोर्ट, ग्लोबल वार्मी, कितना कुछ जिर रहा है हमारा नीला ग्रह और आखरी इन सब का जिम्यदार कौन है? हम मनुश्य, परन्तु क्या आप जानते हैं हमारे सुन्दर से ग्रह को ऐसा बनने में कितना समय लगाता है? वो ग्रह जो ह हमारे लिए सबसे मुल्यवान है, वो कितने सालों के कठीन मैनत का फ़ल है कि आप जानते हैं? आईए आज हम चलेंगे समय में पीछे और सुरुवास से जानेंगे हमारे पृत्वी के एक चट्टान के टुकड़े से लेकर एक जीवन से सम्रिद्ध ग्रह बनने तक के सफर क तो आईए हम समय में पीछे चलते हैं, थोड़ा और पीछे आज से करीब 4.06 अरब साल पहले हमारा सौर मंडल और एक नया जन्मा तारा जिसके चारो और धूल और चट्टान चकर काट रहे हैं, यहां हमारी पृत्वी का नामो निसान तक नहीं है, हम समय में कुछ जादा ह चुके हैं, अभी तक पृत्वी के बनने की प्रक्रिया की सुरुवात नहीं हुई है, लेकिन इसकी निव तयार हो चुकी है, यह चट्टान और धूल अब गृत्वाकर्शन की वजह से आपस में जुड़ रहे हैं, कई लाख सालों के बाद अब एक भीमकाय चट्टान के गोले में बदल चुकी हैं, लेकिन इसे हम पृत्वी नहीं कह सकते हैं, क्योंकि आप यह बहुती गर्म हैं, यह आज के वीनस यानि सुक्र ग्रह के समान हैं, आज से करीब साड़ी चार अरब साल पहले हैं, धर्ती की सत्था पूरी तरह खौलते लावा से ढखी हैं, आप गलती से भी नीचे पैर रखने की कोशिश मत करना, वरना आपके पास दुबारा रखने के लिए पैर नहीं वचेगा, इस वक्त धर्ती की सत्था का तापमान करीब 1200 डिग्री सलस्य से, यानि ये जगह फिलाल नर्क से कम नहीं है, यहां ऑक्सिजन का नामों निसान तक नह धर्ती पे लगातार एस्टरोइट्स की बरसात हो रही है, जो सतर पर कई किलोमेटर लंबे खौलते लावा के नदियों का निर्मान कर रहे हैं, और ये एस्टरोइट्स कहीं दूर के नहीं, बलकि धर्ती के पडोसी है, जो लगातार उससे टकरा रही है, उपर देखिए, ये है एक नया नवेला ग्रह थिया, जो तेजी से हमारी और, यानि धर्ती की और बढ़ रही है, करीब 15 किलोमेटर प्रती सेकेंड के रफतार से, यानि एक गोली के रफतार से 20 गुना ज्यादा थीज, हमें इसका स्वागत करना है, क्योंकि इसी की वज़ह से हमारी खुब सनिग्रह के रिंग के जैसा ही दो भागों में बटा है, पहला रिंग आज के धर्ती और चांद के बीच में है, और दूसरा चांद के पीछे, इस रिंग से एस्टरोइट्स लगाता धर्ती पर बरस रहे हैं, लेकिन एस्टरोइट्स के असल बारिस अभी भी सुरू नहीं ह अब ये रिंग धीरे धीरे ग्राविटी की वजह से एक 3000 किलोमेटर चौड़े गोल या पिंड में बदल जाएंगी, और यहां हम देख रहे हैं हमारे चांद के जन्म को, ये है हमारा चांद, इसमें फिलाल कोई दाग नहीं है, और ये अब हमारे धर्ती के कापी नस्दीक है, जिसकी वजह से ये हमें इतनी बड़ी दिखाई दे रहे हैं, इसका सरफेस अभी पूरी तरह से गर्मलावा से बना है, और इतने करीब होने के वजह से ये लगातार धर्ती पर अपना गुत्वाकर्शन प्रभाव डाल रहे हैं, करीब 30 लाग साल बाद, अब हमारे सोल अश्ट्रोइट्स और कॉमेट्स के बीच में एक ग्राविटेशनल मेस तयार हो रहा है, जो इन अश्ट्रोइट्स और कॉमेट्स को सौरमंडल के आंतरिक भाग में धकेर रही है, सिदे-सिदे मंगल, सुक्र, बुद्ध और हमारी धर्तिकी और, यही वो समय है जब हमारे चांद को इन अश्ट्रोइट्स की वजह से उसके जाने पैचाने दाग मिलने वाले हैं, इस अवधी को कहा जाता है दलेट हैवी बंबार्डमेंट, बाइदवे इस समय हमारा चांद भी बहुत बहुती गर्म था, यह आसमान में एक बड़े लैंटर्न की तरह चमकता था, और यह धर्ती के इतने करीब था कि इसका गुर्दवागरसन हमारे धर्ती को आज की तुलना में 25 गुना जादा प्रभावित कर रहा था, हमारे धर्ती पर एक दिन 24 गंटों का नहीं, बलकि केवल 6 गंटों का होता था, और इसके कारण धर्ती के लावा के नदियों में लह लगेंगी, और लावा के नदिया ठंडी होने लगेंगी, जिससे धर्ती के सता का निर्मान होगा, इस वक्त आस्मान में ये भीमकाय चमकीला चांद ही एक मात्र चीज नहीं है, जो आपका ध्यान अकर्शित दरेगा, बलकि आब आपको दो बहुत ही चमकीले तारे भी आस ये सब रौकी प्लैनेट्स है, और ये ज्यादा समय तक बिगले हुए लावा के रुप में नहीं रह सकते हैं, लेकिन वहीं जूपीटर और सैटर्न असर में ग्यास जायंट्स हैं, जो कि आसानी से लंबे समय तक गर्म रह सकती है, धर्ती के जर्म के इस समय काल में जूप अरे अपने जीवन के साथ साथ और चमकीले होते जाते हैं, तो उस समय हमारा सूरज आज से 30% कम चमकीला था, परन्तु चार अरब साल के लंबे अवधी में ये ग्रहें भी धीरे धीरे ठंडी हो जाएंगे, आईए चलते हैं वापस हमारी धर्ती पर, धर्ती के वायो मंद साथ पानी का धर्ती में परिवहन किया, इस पानी ने धर्ती में समुद्रों का निर्मान किया, धर्ती अब चारों तरफ से समुद्र से घिरी होई थी, लेकिन यहां ना तो पैर रखने के लिए जैमील था, और ना ही सास लेने के लिए ऑक्सिजन, हमारी धर्ती अभी को जरूर देखिए ये दोनों एपिसोड्स आल्रेडी चैनल पे है वीडियो उसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में और उपर आई के बटन पे मिल जाएंगे तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड और फेस्बुक में फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से फॉलो कर लो लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे अगर आप नए हो इस चैनल पे तो ऐसे ही और इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्स्क्राइब करने के साथ साथ नोडिफिकेशन बैल को भी ओन कर लो मैं मिलता हूँ एक और नए एपिसोड के साथ तब तके लिए जाहिंग बाई